नमस्कार, आपका INC TV में स्वागत है। दोस्तों, इस चुनावी मौसम में हम अक्सर सियासत और चुनाव से जुड़ी बात करते रहते हैं, लेकिन सरकार के सालाना बजट घोषणा के बाद आपसे तेल पर बात करने का मन कर रहा है। वजह भी पहले ही बता देता हूं, और तो कोई राहत आपको बजट में मिली नहीं। हाँ, पिछले कुछ दिनों से पेट्रोल डीजल के दाम में रोज रोज इजाफा होना बंद हो गया है। मन प्रसन्न है, दिल में यह ख्याल भी आ रहा है कि काश चुनाव कुछ समय और रहता तो आसमान छूती महंगाई से लोगों का तेल निकलना बंद हो जाता। लेकिन फिर यह ख्याल आता है कि ये चुनाव तो बस चार दिन की चांदनी है, उसके बाद तो सरकार पब्लिक का तेल निकालेगी। तेल निकलना और तेल निकालना, ये दोनों मुहावरे सुनने में एक जैसे हैं, लेकिन दोनों में बुनियादी फर्क है। पब्लिक का तेल निकलता है और सरकार बहादुर तेल निकालती है। वो तेल देखते हैं, तेल की धार देखते हैं, फिर तेल का चुनावी खेल खेलते हैं। आसान जुबा में कहूं तो सरकार बहादुर अपना चुनावी गुना भाग देखते हैं, कैलकुलेट करते हैं कि तेल का दाम बढ़ाने पर कितना वोट खिसक सकता है या फिर तेल का दाम घटाने पर कितना वोट मिल सकता है। फिर उसी हिसाब से वो पब्लिक का तेल निकालते हैं। चुनाव में हार का खतरा होता है तो फिर तब पब्लिक का तेल नहीं निकालते, जैसा इस समय हो रहा है। लेकिन जब चुनावी मौसम नहीं होता तब साहब बहादुर तेल के दाम में आग लगा देते हैं। तेल की पकौड़ियों पर पब्लिक से अपने पक्ष में गवाही दिलवाते हैं। बालू से भी तेल निकालने की कोशिश करते हैं। बस यही समझ लीजिए कि तेल में आपको छानने को छोड़कर बाकी सब काम कर देते हैं। आप उनकी तारीफ में कसीदे पढ़ पढ़कर उनको तेल लगाते रहिए, साहब पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो आपके कान में तेल डालकर सत्ता सुख भोगते रहते हैं। पब्लिक जाए तेल लेने, सरकार को क्या मतलब। पब्लिक भी थोड़ी कोशिश करके समझ जाती है कि चुनावी मौसम में ही इन तिलों से तेल निकलता है, मतलब चुनाव के समय ही तेल के दाम में कमी होती है। बाकी समय सरकार से गुहार लगाना बालू से तेल निकालने जैसा होता है। कभी आपने सोचा है कि आखिर इसकी वजह क्या है? आखिर क्यों चुनाव के समय ही तेल के दाम गिरा दिए जाते हैं? जो तेल के दाम पिछले कुछ महीने रोज आसमान की नई ऊंचाई छूने की कोशिश कर रहे थे, वो पिछले कुछ दिनों से रुके हुए क्यों हैं? यदि आप सोच रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों से तेल की कीमतें बढ़नी क्यों रुक गई, तो जवाब आसान है।
जवाब में तेल से जुड़ा एक और मुहावरा सुन लीजिए, छुछुंदर के माथे चमेली का तेल। काफी मशहूर मुहावरा है ये। छुछुंदर और चमेली तो अब बहुत कम दिखते हैं, लेकिन उनसे जुड़ा ये मुहावरा काफी खास है। अगर आपको इस मुहावरे का मतलब पता है तो फिर आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर मतलब नहीं पता तो किसी ज्ञानी से संपर्क कीजिएगा, वो आपको मुहावरे का मतलब समझा देगा और ये भी बता देगा कि आखिर तेल का ये चुनावी है खेल क्या है। नमस्कार, देखते रहिए INC TV.